इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है, इसके दो पार्ट्स हैं। ए पार्ट में है provide the number in the box such that two upon three multiplied by dash is equal to ten upon thirty. तो यहाँ बॉक्स में क्या नंबर आएगा वो आपको बताना है। टू अपॉन थ्री को किससे मल्टीप्लाई करें कि टेन अपॉन थर्टी बन जाए, वो आपको यहाँ पर बताना है। तो ये जो बॉक्स है ये थोड़ा छोटा है, इसको मैं यहाँ से इरेज कर देता हूँ और इसकी जगह हम नंबर लिखेंगे। आप बॉक्स बनाना चाहें तो थोड़ा बड़ा बॉक्स बना सकते हैं। अभी मैं इसको हटा रहा हूँ और इसकी जगह हम यहाँ पर नंबर डालेंगे जो हमें चाहिए। तो वो क्या नंबर है, उसके लिए हमें टू अपॉन थ्री को मल्टीप्लाई करना है किसी नंबर से और टेन अपॉन थर्टी बनना चाहिए। तो एक एक करके देखते हैं, न्यूमरेटर टू को किससे मल्टीप्लाई करके टेन बना होगा और डिनोमिनेटर को भी ऐसे ही थ्री को किससे मल्टीप्लाई करके थर्टी बना होगा। तो ऊपर वाला देखते हैं पहले, टू को टू का टेबल देख सकते हैं हम, टू वन ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर, टू थ्री ज़ार सिक्स, टू फोर ज़ार एट, टू फाइव ज़ार टेन। हमें टेन बनाना है, किससे मल्टीप्लाई करके बनेगा, फाइव से। तो ऊपर फाइव आ गया और नीचे थ्री से थर्टी बनाना है, थ्री को किससे मल्टीप्लाई करके थर्टी बना होगा, तो आप जानते हैं टेन से, थ्री टेन ज़ार थर्टी। तो हमारा जो यहाँ पर बॉक्स था, आप बड़ा बॉक्स ऐसे बना सकते हैं, उसके अंदर आ जाएगा फाइव अपॉन टेन। और नेक्स्ट पार्ट यहाँ पर है the simplest form of the number obtained in box is dash. ये जो बॉक्स में नंबर आया फाइव अपॉन टेन, इसकी सिंपलेस्ट फॉर्म क्या है? तो फाइव अपॉन टेन की सिंपलेस्ट फॉर्म का मतलब है इसको कैंसिल करके देखो ऊपर नीचे, कैंसिल हो सकता है ये फाइव के टेबल से, फाइव वन ज़ार फाइव, फाइव टू ज़ार टेन, तो हमारे पास सिंपलेस्ट फॉर्म आ जाएगी वन अपॉन टू। ये आपको यहाँ पर इस ब्लैंक में लिखना है। तो इस तरह से आप इस ए पार्ट को कर सकते हैं। बी पार्ट भी सेम इसी तरह का है, यहाँ भी इस बॉक्स के अंदर क्या आएगा वो बताना है कि मल्टीप्लाई करके ये बन जाए। यहाँ भी मैं बॉक्स हटा देता हूँ ताकि हम इजीली लिख पाएँ यहाँ पर। तो यहाँ पर थ्री को किससे मल्टीप्लाई करके ट्वेंटी फोर बना होगा ये देखना है। तो आप जानते हैं थ्री एट ज़ार ट्वेंटी फोर अपॉन नीचे फाइव से सेवेंटी फाइव बना है, तो फिफ्टीन फाइव ज़ार सेवेंटी फाइव होता है, तो नीचे फिफ्टीन आ जाएगा। थ्री को एट से मल्टीप्लाई करके ट्वेंटी फोर और फाइव को फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करके सेवेंटी फाइव बना है यहाँ पर, तो एट अपॉन फिफ्टीन हो जाएगा यहाँ बॉक्स के अंदर। और नेक्स्ट पार्ट है सिंपलेस्ट फॉर्म भी लिखनी है इसकी। तो बॉक्स के अंदर हमारे पास है एट अपॉन फिफ्टीन और ये ऊपर नीचे जो नंबर्स हैं दोनों सेम टेबल में नहीं आते हैं किसी भी, तो इसकी सिंपलेस्ट फॉर्म यही हो जाएगी, इसको आगे कैंसिल करने की ज़रूरत नहीं है। तो एट अपॉन फिफ्टीन की सिंपलेस्ट फॉर्म एट अपॉन फिफ्टीन ही हो जाएगी। तो इस तरह से यहाँ पर ये exercise पूरी कंप्लीट होती है। बहुत simple और इजी है, इसको अच्छे से अंडरस्टैंड करके आप नोट करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें, साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।